सो दोस्तों, हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप paytm अपने bank account को ऐड किए हैं तो अपने paytm से अपने bank account को आप कैसे डिलीट करेंगे, कैसे रिमूव करेंगे। तो चलिए दोस्तों, हम आपको सब कुछ लाइव करके बताते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आपके फ़ोन में paytm app है तो ओपन करना, अगर आपके फ़ोन में paytm app नहीं है तो आपको क्या करना पड़ेगा, अपने फ़ोन में paytm एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद में अब आपको सिंपली क्या करना पड़ेगा, आपको अपने paytm app को ओपन करना पड़ेगा यहाँ से। अगर दोस्तों नहीं है तो आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद में आपको इस तरीके से ओपन करना। ओपन करने के बाद में अब आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा दोस्तों, अपने bank account को डिलीट करना है। तो कैसे डिलीट करेंगे, तो अब आपको यहाँ पे प्रोफाइल पे क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों प्रोफाइल का ऑप्शन और प्रोफाइल पे जैसे क्लिक कर देंगे तो अब आपको यहाँ पे दोस्तों एक ऑप्शन है यूपीआई सेटिंग्स का, आपको यूपीआई सेटिंग्स पे क्लिक करना है। आप दोस्तों जैसे यूपीआई सेटिंग्स पे क्लिक कर देंगे तो अब आपके सामने इस तरीके से लोडिंग लेगा। उसके बाद में दोस्तों अब आपके सामने इस तरीके से ऑप्शंस ओपन होकर के आ जाएगा। तो दोस्तों अब आपके paytm app में आपका जो भी बैंक लिंक होगा, आपका जो भी बैंक आपके paytm app से ऐड होगा, आपका बैंक यहाँ पे इस तरीके से शो हो जाएगा। जैसे मेरा जो बैंक है यहाँ पे इंडिया पोस्ट में बैंक है, तो यहाँ पे इस तरीके से लिंक है, तो शो हो चुका है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, अपने इस बैंक पे क्लिक करना है। बैंक पे जैसे क्लिक कर देंगे तो अब आपके बैंक का पूरा डिटेल यहाँ पे ओपन होकर के आ जाएगा। डिफ़ॉल्ट बैंक यहाँ पे है और यहाँ पे चेक बैलेंस, यूपीआई और आपके बैंक का पूरा डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, bank account को डिलीट करना है। तो अब आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा यहाँ पे थ्री डॉट पे। दोस्तों यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे नीचे दोस्तों एक ऑप्शन हो रहा है रिमूव अकाउंट और हेल्प का। तो दोस्तों अगर अपने bank account को अपने paytm app से डिलीट करना चाह रहे हैं, रिमूव करना चाह रहे हैं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको रिमूव अकाउंट पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे इस तरीके से ऑप्शन लिख करके आएगा, यहाँ पे remove bank account if you if you remove this bank account you will यहाँ पे नो, इस तरीके से ऑप्शन लिखेगा। मतलब दोस्तों कह रहा है कि अगर अपने bank account को आप डिलीट करना चाह रहे हैं, रिमूव करना चाह रहे हैं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यस पे क्लिक करना है। आपको जो bank account है आपके paytm app से डिलीट हो जाएगा, आपके paytm app से आपका जो bank account है रिमूव हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों हमसे क्या करेंगे, यस पे क्लिक करेंगे। हम जैसे यस पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे इस तरीके से गोल गोल घूमेगा। उसके बाद में हमें लिखेगा bank account remove successfully और यहाँ पे इस तरीके से ऑप्शन लिख करके आएगा। तो दोस्तों अगर आप अपने paytm app से अपने bank account को डिलीट करना चाह रहे हैं तो इस तरीके से अपने bank account को डिलीट कर सकते हैं। अगर आपको और कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम आ रही है paytm app से तो डायरेक्टली आप मुझसे बात कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।